भयंकर से भयंकर एलर्जी एलर्जी चाहे आपको सर्दी ज़ुकाम की हो दोस्तों या फिर आपको स्किन की हो, दोनों के लिए आज मैं आपको ये नुस्खा बता रही हूँ। फ्री का नुस्खा है ये समझिए, आपका कुछ नहीं लगने वाला है, सिर्फ आपकी पाँच मिनट की मेहनत होगी और आप पुरानी से पुरानी एलर्जी को जड़ से ख़त्म करने में कामयाब हो जाएंगे दोस्तों। ये है हमारे पास अमरूद की पत्ती। अमरूद का जो पेड़ होता है ना उसकी पत्ती है। अमरूद के फ़ायदे के बारे में तो सभी को पता होता है कि कितने फ़ायदे होते हैं, लेकिन शायद आपने पहले कभी सोचा भी नहीं होगा कि अमरूद से ज़्यादा फ़ायदे अमरूद की पत्तियों में होते हैं दोस्तों। हर तरह से आपको ये फ़ायदा देने वाली होती है। डायबिटीज़, शुगर, अगर कब्ज़ की समस्या है तो, सर्दी जुकाम की समस्या है तो, एलर्जी की समस्या है या फिर बालों के लिए दोस्तों बेहद ही लाभकारी होती है अमरूद की पत्तियां। अमरूद की पत्तियों में दोस्तों vitamin A, vitamin C, vitamin K, fibre और कार्बोहाइड्रेट्स दोस्तों ढेर सारी मात्रा में होते हैं जो आपके लिए बेहद ही लाभदायक होते हैं। इसी के साथ में हम आज दो तरह के नुस्खे बनाकर तैयार करेंगे। एक को तो आप सर्दी जुकाम खांसी में पी सकते हैं दोस्तों, पुरानी अगर आपको जुकाम की एलर्जी है तो उसको ख़त्म कर सकते हैं। और दूसरा बनाएंगे जिसको स्किन की एलर्जी होती है ना, जैसे स्किन पे रेसेज हो जाते हैं, जलन होती है, एलर्जी हो जाती है, तो उस पे लगाने के लिए। तो दो तरीके आपको मैं बताऊंगी, दोनों तरीकों को आप ध्यान से देखें। लेकिन सबसे पहले आपको करना क्या है, अमरूद की पत्तियां ले लेनी है। अमरूद की पत्तियों को आप धोकर बिल्कुल अच्छे से साफ कर लें। इस पे धूल मिट्टी बिल्कुल नहीं लगी होनी चाहिए। धूल मिट्टी से क्या होगा, अगर आप इसे स्किन पे अप्लाई कर रहे हैं ना तो एलर्जी की समस्या ज़्यादा बढ़ सकती है। इसलिए सबसे पहले इस बात की तरफ ध्यान दें, इनको धोकर बिल्कुल अच्छे से साफ कर लें, उसके बाद में ही आप इस्तेमाल करें। एक बार के लिए अगर आप बना रहे हैं तो आपको चार पांच पत्ती लगेंगी, ज़्यादा पत्तियों का इस्तेमाल ना करें। चार पांच पत्तियों को ताज़ा ताज़ा बनाकर ही आप इसका इस्तेमाल कर लें। एक बार बनाने के बाद दिन में आप एक दो बार अप्लाई कर सकते हो। दूसरे दिन जब आपको इसको लगाना है तो आप दोबारा से बनाकर ले लें। एक मिनट का टाइम लगता है, ज़्यादा समय इसमें नहीं लगता है। तो इसको देख लेते हैं हम कैसे बनाएं दोस्तों। पहले हम स्किन के लिए बना लेते हैं यहाँ पे। तो हमें यहाँ पे इतनी सी पत्तियाँ ले लेनी है, आप चार पांच पत्ती ले लें, दिन भर में इसमें बिल्कुल आराम से आपको सर जाएगा। तो इन पत्तियों को आप डालें ग्राइंडर जार में बिल्कुल अच्छे से धोने के बाद में, और थोड़ा सा इसमें आप पानी डाल लें, बिल्कुल थोड़ा सा डाल लें, ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा पानी डालकर इसको आप बिल्कुल बारीक पीस लें दोस्तों। इसको बारीक पीसना है आपको। सर्दियों के मौसम में जब भी आप स्वेटर वगैरह पहनते हैं या फिर कई बार क्या होता है कि काफ़ी दिन से रखे हुए कपड़े होते हैं, और हम उन्हें पहनना शुरू कर देते हैं बिना धूप दिखाई या बिना धोए, तो उससे भी स्किन में एलर्जी हो जाती है दोस्तों। उसमें भी ये बेहद ही लाभदायक है। अगर ऐसी कुछ समस्या है तो आप बिंदास इसे अपना सकते हो, एक दो दिन में ही आपकी पूरी एलर्जी ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने इसको पीस लिया, आप देख रहे हैं ना, बिल्कुल बारीक पीसा है, लेकिन इसको यहाँ पे हमने छाना नहीं है। आप चाहें तो इसका इस्तेमाल छान कर भी कर सकते हो। इसी तरीके से मैं आपको बता रही हूँ, बिल्कुल बारीक हो गया है, लेकिन रेसे इसके अंदर हैं, आप चाहें तो छान कर ले सकते हैं इसे। अब एक कॉटन बॉल की सहायता से दोस्तों, जैसे सर्दियों में पैरों में इस तरह की चमड़ी हो जाती है, बिल्कुल सूखी सूखी और बहुत ज़्यादा खुजलाती है, साथ के साथ ऐसे रेसेज हो जाते हैं और इस तरह से चमड़ी निकलने लगती है। तो इस पे आप अप्लाई करेंगे ना तो एक तो आपको तुरंत ही ठंडक मिलेगी दोस्तों, राहत मिलेगी तुरंत जब आप इसे लगाएंगे तो। जितनी भी खुजली की, इचिंग की समस्या है ना, पूरी तरह से आपकी शांत हो जाएगी यहाँ पे। इसको आप दिन में कम से कम दो से तीन बार अप्लाई कर लें इस तरीके से, तो इससे धीरे धीरे करके आपकी पूरी एलर्जी ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। दोबारा नहीं होगी, पता है, एक बार चली गई ना तो जड़ से ही ख़त्म है वो। और इसका एक फ़ायदा ये है कि जब आप इसे इस तरह पे स्किन पे अप्लाई करेंगे ना तो जलन नहीं होगी बिल्कुल भी, बिल्कुल नॉर्मल सी आपको लगेगा कि कुछ लगाया है, ठंडक मिलेगी जलन की बजाय इससे। तो बिल्कुल अच्छे से आपको ये आराम देगी। आप ये स्किन की एलर्जी के लिए दोस्तों इस तरह की अगर आपको समस्या है तो अपना सकते हैं। इसके बाद में मैं आपको दूसरी रेसिपी बता देती हूँ, जिससे आपको सर्दी जुकाम अगर भयंकर से भयंकर भी हुआ है ना तो तुरंत राहत मिलेगी। आप एक कप बना कर लेंगे तभी से आपको फ़ायदा महसूस होगा। आप इसको दिन में दो बार ले सकते हो, तीन दिन तक लगातार लेके देखना, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। एक कप के लिए आपको यहाँ पे दो कप पानी चढ़ाना होगा दोस्तों। जब पानी में बॉईल आ जाएगा तो यहाँ पे आप चार पांच पत्ती इसके अंदर डाल दें अमरूद की। अमरूद की पत्तियों के साथ में इसको आप बॉईल होने दें दोस्तों। इसको अच्छे से उबालना है जिससे कि अमरूद की पत्तियों का जितना भी रस है, अर्क है, वो पूरा इसके अंदर आ जाए। और ये जो चाय बनकर तैयार होगी ना दोस्तों, बेहद ही लाभकारी है सर्दी जुकाम में। आप एक बार लेकर देख लेना, आपको तुरंत लाभ मिलेगा इससे। अब इसमें हम थोड़ा सा इसका स्वाद बढ़ाने के लिए यहाँ पे थोड़ी सी चाय पत्ती डाल देंगे। तो आपको अगर पसंद है तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसके अंदर अगर आपको कफ की समस्या भी है ना तो दो तीन लौंग भी डाल सकते हो और चाय पत्ती को स्किप कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे सर्दी जुकाम के लिए बना रहे हैं। अगर आप इस तरीके से अमरूद की पत्तियों के साथ में और चाय पत्ती के साथ में बनाकर एक कप ले लेंगे तो तुरंत राहत मिलेगी आपको। आप इसे दिन में दो बार ले सकते हैं, सुबह ले सकते हैं चाय के जैसे, और रात को भी अगर आपको ज़्यादा जुकाम खांसी है, सर्दी है तो रात को सोने से पहले भी आप एक कप ले सकते हो। इसको अच्छे से उबाल लिया है बस। अब इसको गैस का फ्लेम बंद करने के बाद में गरम-गरम छान कर लेंगे दोस्तों। इसको गरम-गरम ही पीना होता है, जैसे आप चाय वगैरह पीते हैं ना, उसी तरह से आपको इसको भी लेना होता है चाय के जैसे ही।
अब इसके अंदर हम यहाँ पे आधा नींबू ऐड करेंगे, जिससे कि गले में जितनी भी खराश होगी या चेस्ट में जो कफ होता है ना वो जमा हो जाता है, तो आपको तुरंत राहत मिलेगी दोस्तों इसमें। इस तरीके से आप आधा नींबू डाल ले। मीठा पसंद है तो इसके अंदर आप शहद डाल सकते हो, एक से डेढ़ चम्मच इसमें शहद डालें आप। सर्दी जुकाम में हर तरह से शहद भी जो है बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देने वाला होता है, तो इसको शहद के साथ में आप मीठा कर लें। जिनको शुगर या डायबिटीज़ की समस्या है दोस्तों वो इसे बिना शहद के ही पी सकते हैं इस तरीके से नींबू डालने के बाद में, लेकिन बाकी लोग इसके अंदर एक चम्मच शहद ऐड कर सकते हैं। तो ये हमारी जो सर्दी जुकाम के लिए है ना दोस्तों, अगर आप इस चाय को रेगुलर करते हैं ना कुछ महीने तक, तो आपकी जो पुरानी एलर्जी होती है या चेस्ट में सालों से बलगम जमा हुआ है ना, वो पूरी तरह से साफ हो जाएगा दोस्तों। लेकिन इसका आपको अगर रेगुलर लेते हैं तो सुबह ही एक कप लेना होगा चाय की जैसे, ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, बस नॉर्मली जैसे चाय लेते हैं सुबह एक कप ले लें अगर आप एलर्जी को बिल्कुल ख़त्म करना चाहते हैं तो। यहाँ पे हमारी दोनों रेमेडी दोस्तों ये बनकर तैयार हैं। आपको बता दिया है किस तरीके से इनको आपको लगाना है। जो स्किन पे लगाने की है इसको आप दिन में दो से तीन चार बार भी लगा सकते हो, जब भी आपको लगे तो जल्दी ठीक होंगे। और जो ये पीने की रेमेडी है इसको सिर्फ आप दो बार ले सकते हैं। कोई भी चीज़ जो ज़्यादा सेवन करना उसका नुकसान हो सकता है दोस्तों, इसलिए आप लिमिट में लें। और अगर आपको आज की रेमेडी पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि सभी को फ़ायदा मिले, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं ना फ्री की दोस्तों, ये सभी के घरों के आगे हैं, लेकिन सिर्फ इनके जो फ़ायदे हैं उनको नहीं जानते हैं। तो आप चाहें तो शेयर करके वीडियो को सभी से इसको अवगत करा सकते हो। आपको वीडियो अगर पसंद आता है ना तो प्लीज़ लाइक कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना, और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।